नमस्कार, inkhabar में आपका स्वागत है। मौसम की बेईमानी अभी खत्म होने वाली नहीं है। फरवरी में मई जून जैसी गर्मी पड़ी तो लोग बिलबिला उठे। मार्च में सर्दी की वापसी हुई। लोगों को पिछले दो महीनों में मौसम ने गजब रंग दिखाया है। कभी गर्म कपड़े बक्से में रखने पड़े, अलमारी में रखनी पड़ी तो कभी निकालने पड़े। अब दूसरा दौर आज से शुरू हो रहा है। पहला दौर 22 तारीख को खत्म हो गया। 23 तारीख से फिर से एक बार बारिश और ओलावृष्टि के आसार हैं। मौसम विभाग के मुताबिक दिल्ली, पंजाब, हरियाणा, उत्तर प्रदेश, राजस्थान जैसे राज्यों के साथ उत्तर पश्चिम भारत में तेज गरज के साथ बारिश हो सकती है। कुछ राज्यों के लिए तो अलर्ट तक जारी किया जा चुका है। उत्तर भारत में मार्च में हो रही बारिश ने पारा को नीचे ले आ दिया है। हालाँकि इसका नुकसान भी हुआ है। बारिश से गेहूँ और सरसों की फसल काफ़ी प्रभावित हुई है। बारिश के साथ ओलावृष्टि ने खड़ी फसलों को बुरी तरीके से बर्बाद किया है। आलू की खुदाई पर भी असर पड़ा है। आम का बौर झड़ गया है। आईएमडी ने जो बयान जारी किया है उसके मुताबिक 23 मार्च से 25 मार्च के बीच उत्तर पश्चिम भारत में एक और मजबूत पश्चिमी विक्षोभ के कारण आंधी के साथ बारिश और ओलावृष्टि हो सकती है। मौसम विभाग का कहना है कि दिल्ली में शुक्रवार को गरज के साथ हल्की बारिश हो सकती है। राष्ट्रीय राजधानी में अगले छः से सात दिनों तक आसमान में बादल छाए रहने के कारण अधिकतम तापमान 30 डिग्री सेल्सियस के आसपास रहने का अनुमान है। दिल्ली में मंगलवार को सुबह साढ़े आठ बजे खत्म हुई 24 घंटे की अवधि में 10 मिलीमीटर बारिश दर्ज की गई। यह पिछले तीन वर्षों में मार्च में शहर में एक दिन में हुई सर्वाधिक बारिश है। पिछले चार दिनों से राष्ट्रीय राजधानी में अधिकतम तापमान 25 डिग्री से 28 डिग्री सेल्सियस के बीच दर्ज किया जा रहा है। यह सामान्य से 3 से 5 डिग्री कम है। मुंबई में 16.6 मिलीमीटर बारिश हुई। यह मार्च 2006 के बाद अभी तक एक दिन में हुई सबसे ज़्यादा बारिश है। मुंबई में मार्च के महीने में बिरले ही बारिश होती है। मौसम विभाग का कहना है कि पश्चिमी विक्षोभ और अरब सागर से आई नमी के कारण ये बारिश हो रही है। तो सावधान रहिएगा, निकलने से पहले छतरी जरूर ले लीजिएगा। मौसम का कोई भरोसा नहीं। और इस जो अगला चार पाँच दिन है उसमें आसमान में बादल छाए रहेंगे, कभी भी बारिश आ सकती है। रहिए बेखबर, देखते रहिए inkhabar. Thank you.